नमस्कार दोस्तों, Ridein Motoworld की एक नई फ्रेश कमाल वीडियो में आप सभी का स्वागत है। और आज हमारे साथ है दो इंटरेस्टिंग बाइक जिसको दोस्तों हीरो ने ही लॉन्च किया है। और यहाँ पे दोस्तों हीरो की कंपटीशन हीरो खुद बन चुकी है। यहाँ पे मतलब क्या ही कहे, दूसरी कंपनी क्या ही कंपटीशन करेगा, हीरो ने यहाँ पे खुद कंपटीशन ला के रेडी कर दिया है। और श्री कृष्ण हीरो को special thank you bike provide करने के लिए। अगर आपको हीरो या हार्ले की कोई भी बाइक देखना है तो आप कांटेक्ट कर सकते हो, डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों Mavrick 440 आप लोग देखिए कितनी ज़्यादा बढ़िया और बोल्ड लुकिंग के साथ आ रहा है। और यहाँ पे दोस्तों आपको फ्रंट में मिलता है मैसिव 320 mm की इंडस्ट्री स्टैंडर्ड जो डिस्क है वो मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों आपको एबीएस भी दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे 110 सेक्शन की मैसिव टायर भी देखने को मिलता है जो कि दोस्तों इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है। और यहाँ पे बाइब्री की डुअल पिस्टन कैलिपर आपको देखने को मिलता है। मशीन कट आपको एलॉय व्हील देखने को मिलता है। ये दोस्तों टॉप वेरिएंट है, तो यहाँ पे इसकी प्राइस जाने वाली है दो लाख सत्तर के ऊपर ऑन रोड। यहाँ पे आपको टेलीस्कोपिक फन फॉक देखने को मिलता है, कोई भी यूएसडी नहीं दिया गया है जैसे कि आपको हार्ली में देखने को मिलता है। यहाँ पे आप लोग देखिए इंडिकेटर आपको एलईडी मिलता है, मतलब ऑल एलईडी सेटअप आपको यहाँ पे दिया गया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो प्रोजेक्टर भी मिलता है, रिफ्लेक्टर भी मिलता है और यहाँ पे डीआरएल में भी एलईडी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मतलब हेडलाइट पैकेजिंग भी देखने को मिलता है। और दोस्तों यहाँ पे जो यूएसडी की जगह जो कन्वेंशनल फॉर्क होते हैं वो इंडियन रोड के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होते हैं, क्योंकि यहाँ पे मड से जो ऑयल सील कटने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम होती है। और यहाँ पे आप लोग देखिए कितनी ज़्यादा स्पोर्टी स्टाइलिश और मेटल की मडगार्ड दी गई है। और नीचे की जो पोर्शन है दोस्तों वो थोड़ी सी एक्सटेंड करके प्लास्टिक में दी गई है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो कैटलिटिक कन्वर्टर वगैरह होती है, इसकी जो हाउसिंग है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे आप लोग देखिए होल को कवर करने के लिए कितनी ज़्यादा हीरो की बैजिंग वाले प्लास्टिक की आपको कवर भी देखने को मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों ये सिंगल हॉर्न के साथ आती है। हॉर्न के ऊपर भी आप लोग देख सकते हो एक प्लास्टिक की कवरिंग है। तो यहाँ पे लुक्स में काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया, आप लोग देख सकते हो। ऑक्सीजन सेंसर बहुत ज़्यादा ऊंचे लेवल पे मिलता है, आप लोग देख सकते हो। मतलब यहाँ पे मड और कीचड़ वगैरह जाने की चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। और ये जो पोर्शन है ना दोस्तों आप लोग देख सकते हो हीरो की बैजिंग वाली, ये दोस्तों मेटल की है। तो यहाँ पे मेटल की बहुत ज़्यादा यूज़ की गई है। टैंक आप लोग देख सकते हो Mavrick 440 की थ्री डी बैजिंग के साथ आती है। वैसे ये टॉप वेरिएंट है। और यहाँ पे दोस्तों आपको जो मशीन कट वगैरह देखने को मिल रहा है इंजन के ऊपर, और इंजन के साइड में भी आप लोग देख सकते हो हीरो की बैजिंग के साथ। शायद से ये टॉप वेरिएंट में है, मिड या बेस वेरिएंट में आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों ये मशीन कट वाली जो फीचर है ये आपको हाल ही में भी देखने को नहीं मिलता। वैसे यहाँ पे आपको 440 सीसी की oil and air cool engine देखने को मिलता है। ऑयल फिल्टर आपको यहाँ पे डलेगा। और दोस्तों यहाँ पे 27 बीएचपी की मैक्स पावर है जो कि आती है 6000 आरपीएम पे, जो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। 36 एनएम की मैक्स टॉर्क है जो कि 4000 पे अनलॉक हो जाती है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑफ रोडिंग के लिए या टूरिंग के लिए दोस्तों ये बाइक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है। और दोस्तों यहाँ पे जो आप लोग देख सकते हो जो फुट रेस्ट असेंबली वगैरह है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी का यूज़ किया गया है। ये जो पार्ट्स है ना दोस्तों ये पूरी तरीके से हार्ले से ही लिया गया है, यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो साइलेंसर है आप लोग देख सकते हो, साइलेंसर की जो कवर है या साइलेंसर है बढ़िया तरीके से इम्प्लीमेंट की गई है, जो कि दोस्तों आपको हार्ले में थोड़ी सी गंदी लुकिंग देखने को मिलता था। और यहाँ पे आप लोग देखिए जो फ्लेक्सिबल फुटरेस्ट है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो क्वालिटी है ना ये हार्ले से ही ली गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो ट्विन शॉक एब्जॉर्बर यूज़ हो रहा है, जो कि आज के टाइम में हर एक बाइक में मोनोशॉक यूज़ होता है, वो थोड़ी सी एक कॉस्ट कटिंग सी चीज़ है। और यहाँ पे दोस्तों जो साइड पैनल है जहाँ पे एक्स टॉक लिखा गया है, ये पैनल भी दोस्तों मेटल की है। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत चीज़ यहाँ पे मेटल की यूज़ की गई है, जो कि आजकल की जो बाइक आती है वहाँ पे आपको कम ही देखने को मिलता है। ये दोस्तों कुछ ग्लॉजी ब्लैक कलर में है, आप लोग देख सकते हो, कुछ स्पार्कल टाइप का यूज़ की गई है ब्लैक कलर के अंदर भी। तो ये अगर धूप में खड़ी होगी ना दोस्तों काफ़ी ज़्यादा शाइन करेगी। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखिए डिस्क आपको मिलता है 240 mm की बाइब्रे की सिंगल पिस्टन कैलिपर है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो शॉक एब्जॉर्बर है ना, यहाँ पे गैस चार्ज नहीं यूज़ किया गया है। ये भी दोस्तों एक कॉस्ट कटिंग है। यहाँ पे 150 सेक्शन की रेयर टायर मिलता है, एमआरएफ की जैपर है। और ये जो पोर्शन है दोस्तों आप लोग देखिए ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट करती है स्विंग आर्म और कीचड़ को अंदर मतलब नहीं जाने के लिए आप लोगों को ये प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, जो कि आपको हार्ले डेविडसन में देखने को नहीं मिलता है। और यहाँ पे दोस्तों गैस चार्ज ना देके यहाँ पे नॉर्मल सी सस्पेंशन देके थोड़ी सी कॉस्ट कटिंग है, शायद से एक्सेसरीज के तौर पे ये आ सकती है। और हीरो की बैजिंग आप लोग देख सकते हो मिल रहा है आपको ग्रैब रेल के ऊपर, और पीछे भी आपको ऑल एलईडी सेटअप देखने को मिल रहा है। एक बार आपको ऑन करके दिखा देते हैं तो आपको कुछ इस तरीके का एलईडी सेटअप देखने को मिलता है। जो हैजर्ड वाला फीचर है वो यहाँ पे आपको प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है, जो कि अगेन दोस्तों आज की टाइम में काफ़ी ज़्यादा मतलब नॉर्मल हो गई है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ऑल एलईडी सेटअप मिलना वो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे इतनी टॉर्क और पावर वाली इंजन वो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है इस प्राइस पॉइंट पे खास करके। आप लोग देखिए जो टेल सेक्शन है आपको कौन सी बाइक की अच्छी लगी है मुझे बताइए। कि मुझे दोस्तों यहाँ पे हार्ली की थोड़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, लेकिन यहाँ पे ये जो Mavrick है इसकी स्टाइल को मद्देनज़र रखते हुए इसकी जो मतलब स्टाइलिंग की एंड है मतलब टेल है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। सारी अगर आप लोग देखिए बहुत ज़्यादा ह्यूज दी गई है, मतलब हीरो की तरफ से थोड़ी सी ज़्यादा मुझे उम्मीदें थी, क्योंकि यहाँ पे एक्सट्रीम 125R में आपको बहुत ही बेटर लुकिंग सारी गार्ड देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा है जो है वो है। यहाँ पे दोस्तों आपको मिलता है 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन। तो यहाँ पे दोस्तों इस बाइक को आप दूसरी कोई भी और 6 स्पीड गियर वाली बाइक से कंपेयर मत कीजिए, ये हाई रेविंग इंजन नहीं है, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और क्रूजिंग के लिए बनी हुई है। यहाँ पे दोस्तों इंजन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर आप कोई भी डेढ़ सौ सीसी बाइक से शिफ्ट कर रहे हो तो इस बाइक में आपको तुरंत उतनी ज़्यादा मतलब मैक्स आउट पिकअप नहीं देखने को मिलेगा कि विली हो जाए या कुछ हो जाए, आप डरिए मत। 410 सीसी की इंजन है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और सेटल है, डुअल चैनल एबीएस के साथ आती है। अगर आप कोई भी डेढ़ सौ या दो सौ सीसी की बाइक चलाते होंगे पहले तो आप इस बाइक को इजीली चला पाएंगे। और यहाँ पे दोस्तों माइलेज भी इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है, 35 के ऊपर आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे ये लॉन्ग स्ट्रोक इंजन है, इसके थ्रू आप क्रूजिंग वगैरह करोगे, आप रेस नहीं करोगे इस बाइक से, तो इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स है उतनी ज़्यादा मतलब अच्छी है। और यहाँ पे लॉन्ग स्ट्रोक इंजन है तो जैसी बुलेट की होती है आप लोग सोच सकते हो कुछ उस तरीके का है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट से बुलेट से भी आपको बहुत बहुत ज़्यादा पावर और टॉर्क देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों काबिल तारीफ़ है। यहाँ पे आज तक ऐसा देखने को नहीं मिला था। पास लाइट आपको देखने को मिलता है, ट्यूब टाइप की हैंडल बार दिया गया है, आप लोग देख सकते हो, हैंडल राइजर भी दिया गया है, तो अपराइट सीटिंग पोस्चर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों यूएसबी चार्जिंग सॉकेट भी दिया गया है, जो कि हीरो के लिए स्टैंडर्ड है। और यहाँ पे दोस्तों इंस्ट्रूमेंट्स क्लस्टर भी आप लोग देख सकते हो, जो लाइट वगैरह है आप लोग देखिए बहुत ज़्यादा दिया गया है, जो कि बी एस सिक्स की बाइक में होती है। और यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ज़्यादा सिंपल एंड मिनिमलिस्टिक है। हीरो की दोस्तों जो की है वो थोड़ी सी मतलब अभी मोनोटोनस लगने लगी है, क्योंकि यहाँ पे स्कूटर में भी आपको सेम की देखने को मिलता है, तो इसको चेंज करना चाहिए। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखिए कुछ सेम तरीके का आपको वायरिंग देखने को मिलता है, जो कि आपको हार्ले में भी पहले देखने को मिलता है। तो केबल मैनेजमेंट दोस्तों थोड़ी और बेटर हो सकती थी। और यहाँ पे दोस्तों बार एंड भी आपको देखने को मिलता है और टॉप व्यू से दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगती है। मेटल की टैंक है, यहाँ पे आप लोग टैंक बैग मैग्नेटिक यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे टूरिंग के लिए दोस्तों ये बाइक बहुत ज़्यादा रिकमेंडेबल है। यहाँ पे डुअल टोन फिनिश में आपको सीट भी देखने को मिलता है, जो कि कॉपर और ब्लैक में है। आप लोग बताइए कि आपको ये कैसी लगी है। और दोस्तों यहाँ पे जो ग्रैब रेल भी है वो मेटल की है, तो यहाँ पे दोस्तों आप चीज़ें वगैरह अटैच करके काफ़ी दूर तक जा सकते हो। तो यहाँ पे जो बाइक है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ऐसी स्टाइलिंग में आपको एक और बाइक मार्केट में अभी भी देखने को मिलता है। तो आप लोग उस बाइक की जो नेम है वो कमेंट में मुझे बताइए और आपको ये बाइक कैसी लगी है। टॉप मॉडल दो लाख सत्तर से अस्सी हज़ार हो सकती है, ऑफिशियल प्राइस अभी तक आई नहीं है। तो आप लोग बताइए कि आपको क्या ओपिनियन है इस बाइक के बारे में। Let's hear the exhaust sound. तो यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट वीडियो आने वाली है दोस्तों हार्ली और mavrick की कंपैरिजन, तो उसके लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा दीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली ऐसी किसी बाइक इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। Till then stay safe and keep riding.